देखिए हमें क्या सिथ करना है 10 theta by 1 minus cot theta plus cot theta by 1 minus 10 theta is equal to 1 plus 6 theta into cos theta तो चलिए LHS ले ले लेते हैं सबसे पहले LHS 10 theta सभी पद को सबसे पहले हम लोग 10 theta या cot theta में बतल लेते हैं तो 1 minus cot को लिख सकते हैं 1 by 10 theta okay plus cot को लिख सकते हैं 1 by 10 theta by 1 minus 10 theta ठीक है चलिए बराबर 10 theta यहां इस 1 के नीचे नहीं कुछ तो एक तो होगा न तो क्या करेंगे आप 1 और 10 का LCM हो जाएगा 10 theta ठीक है तो एक से दिवाइट करेंगे तो कितना बचेगा भागफल 10 ही बचेगा 10 को ने 1 करेंगे तो आएगा 10 theta minus 10 को 10 से भाग करेंगे तो एक आएगा भागफल तो एक एक का 1 plus 1 by 10 theta ठीक है अच्छा इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 तो होगा न इसे हम लोग इन्टू लिख करके लिख सकते हैं 1 by 1 minus 10 theta ओके फिर देखिए कितना हो जाएगा 10 theta अच्छा by में यह है बच्टे में इसके नीचे कुछ नहीं है तो एक होगा इसे गुणा लिख के आप अलट सकते हैं 10 theta और यह by में आ जाएगा 10 theta minus 1 प्लस एक को एक से गुणा किजिएगा तो एक ही आएगा बट्टे 10 theta इंटू 1 minus 10 theta अब देख लिजिए जब 10 गुणे 10 होगा तो कितना हो जाएगा 10 square theta बट्टे 10 theta minus 1 plus 1 by 10 theta into 1 minus 10 theta ओके अब क्या करते हैं LCM ले लेते हैं अच्छा एक चीज और धेंट यहां है 10 theta minus 1 यहां 1 minus 10 theta तो इससे हम लोग क्या करते हैं 10 theta minus 1 में लाने के लिए क्या करेंगे कि अन्ष और हर दोनों को minus 1 से गुना करते हैं अन्ष और हर दोनों को क्या करेंगे minus 1 से गुना करते हैं क्योंकि अन्ष और हर को समान संख्या से गुना करने से अनुपात में तो कोई फर्क नहीं पड़ता है तो ठीक है इसलिए हम अन्ष और हर दोनों में माइनस एक से गुना करतेंगे इससे क्या फायदा होगा कि 10 स्क्वाइर ठीठा यह तो अस kuv यह तो अ에ज इस रहेगा लेकिन उपर क्या हो जाएगा पलस मायनस हो जाएगा यह माइनस एक को एक से गुना किजिए तो एक और नीचे 10 ठीठा इन्टू अब देखिए माइनस गुने माइनस भन जाएगा LCM ले सकते हैं ठीक है बढ़ाबर इसी को बढ़ाई है अब इसका LCM कितना हो जागा 10 theta minus 1 into 10 theta into 10 theta minus 1 तो मिन्स 10 theta into 10 theta minus 1 यह हो जाए LCM यह और यह दो से मैंसे रिपीट नहीं करेंगे एक ही बार लिखेंगे दिखा चुका है अब 10 theta minus 1 से 10 theta minus 1 cancel तो बचेगा क्या भागफल 10 theta तो 10 theta गुने 10 square करेंगे तो कितना हो जाएगा 10 cube minus है तो minus टल दिजी और 10 theta into 10 minus theta से पूरा से पूरा cancel हो जाए एक बार में तो एक से एक गुना होगा तो एक अच्छा अगर एक हमें मालूम है कि एक का cube भी एक ही होगा एक का cube भी एक ही होगा तो क्या इस एक को एक cube लिख सकते है जी बिलकुल लिख सकते है अब क्या हो जाएगा ऐसा करने से एक algebraic formula लागू हो b है 1 होगा a b a square plus a b plus b square तो b कितना है एक square एक क्यों माइनस b के और एक माइनस b into a square plus a b plus b square उस यादार पर मैंने इसे पूट कर दिया और नीचे में क्या है 10 theta into 10 theta minus 1 देखिए 10 theta minus 1 से 10 theta minus 1 cancel हो जाएगा क्योंकि सेम सेम है और into में उपर भी है into में नीचे भी है अब देखिए 10 square को हम लोग लिख सकते है 10 theta into 10 theta 2 times में बिल्कुल लिख सकते है अब बट्टे में कितना है 10 theta देखिए यह LCM है 10 यहां भी 1 times में cancel ठीक है इस 10 को आप लिख सकते है 10 को 10 ही रहने दीजिए ठीक है plus 10 by 10 cancel हो कितना हो गया 1 plus 1 by 10 कितना हो जाएगा got theta ओके अब क्या करना है कि इस 1 को यहां लिख लिजिए हमें 1 लाना है तो 1 तो आ चुका है तो 1 को रहने दीजिए क्या इस 10 theta को इस 10 theta को प्लस में है यह प्लस में sin theta by cos theta लिखा जा सकता है लिखा जा सकता है plus cot theta को cos theta by sin theta लिखा जा सकता है इस 1 को रहने दीजिए क्योंकि हमें 1 लाना है 1 तो आ चुका है तो इसे इसे बट्टापर के जोन में शामिल नहीं करना है हमें क्या करेंगे 1 प्लस इसको लग रखिए अब इस दोनों में sin और cos का जाएगा cos square theta ओके अब कितना हो जाएगा यह 1 प्लस sin square theta प्लस और cos square theta बढ़ाब होता है 1 cos theta into sin theta ठीक है अच्छा इसे ऐसे भी तो लिखा जा सकता है 1 प्लस 1 by cos theta into 1 by sin theta क्योंकि 1 by cos into sin या 1 by cos into 1 by sin दोनों का value तो सेम ही होगा हम बिलकुल लिख सकते है 1 प्लस 1 by cos बढ़ाबर कितना होता है 6 theta और into है तो into 1 by sin बढ़ाबर कितना हो जाएगा cos theta तो यह हमें क्या प्राप्त हुआ RHS देखिए 1 plus 6 theta into cos theta बढ़ाबर RHS ओके